जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का अपने चैनल HR4U में नई और लेटेस्ट वीडियो के साथ। तो आज फिर हिंदी व्याकरण में हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ लाए हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए वीडियो देखने से पहले अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, बेल आइकन दबा लेंगे ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समयानुसार मिलता रहेगा। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि आप हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं या नए हमसे जुड़े हैं, ठीक है। इस वीडियो में अगर आप और आपने अगर अब तक व्याकरण का पूरा क्लास नहीं लिया है तो प्लेलिस्ट में जाकर के व्याकरण जो मैंने वर्ण से पढ़ना शुरू किया है वहाँ प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहाँ से आप पढ़ेंगे और फिर पढ़ते पढ़ते यहाँ तक आ जाएंगे, फिर आपका पूरा तैयारी चलता रहेगा। मैथिली के स्टूडेंट है तो मैथिली प्लेलिस्ट से जाकर, यानी जो भी चीज़ें हैं प्लेलिस्ट से आप जाकर के पढ़ सकते हैं। तो आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, class 10th, 12th या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आप पढ़ना चाहते हैं तो ये व्याकरण आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और क्लास छोड़ के आप बिल्कुल मत जाना, वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि एक एक पॉइंट को बताने वाला हूँ और इस वीडियो के बाद आपको दोबारा ये चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए, हम आज आपको पढ़ाने जा रहे हैं कारक, जिसे इंग्लिश में के, केस कहते थे, लेकिन इससे इंग्लिश से थोड़ा अलग है। तो कारक जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। दो विधि है इसको समझने की, मैं दोनों विधि आपको समझा रहा हूं। जो विधि आपको इजी लगे उसका कॉन्सेप्ट आप अपने माइंड में रख लेना, ठीक है। ये बिहार बोर्ड में बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार बोर्ड में हर हाल में ये पूछेगा, न का तो कोई सवाल नहीं। और मैं कह रहा हूं कारक से कम से कम सात ऑब्जेक्टिव रहेंगे, सात कम से कम, एटलीस्ट सेवन क्वेश्चंस। तो आप ध्यान से पढ़ते रहे, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कर देंगे ताकि जो हम पढ़ाते हैं वो पूरा का पूरा सारे बच्चों को मिल जाए, कोई भी बच्चा वंचित न रह जाए, ठीक है। चलिए, तो देखिए पहले कह रहा है कारक किसे कहते हैं, तो मैं एक बात पहले कह दूं कि बोर्ड पर थोड़ा सा लाइट का फोकस है, उसे मैं अभी दूर नहीं कर पा रहा हूं, मेरे साथ प्रॉब्लम है, लाइट का थोड़ा एडजस्टमेंट नहीं है मेरे पास बाबू, तो मैं थोड़ा पढ़ूंगा ना वहां पर, तो आप उस पढ़ाई से नोट कर लेना, ठीक है, वहां से नोट कर लेना। और मैं लास्ट के वीडियो के लास्ट में हट जाऊंगा ताकि आप स्क्रीनशॉट भी ले लेना। चलिए, तो ये कारक की परिभाषा है कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध सूचित हो उसे हम कारक कहते हैं। कारक किसे कहते हैं? तो क्या कह रहा है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध सूचित हो, जोड़ा जाए, उसे हम कारक कहते हैं। संज्ञा सर्वनाम को किसी अन्य शब्दों के साथ जोड़ दिया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, कारक कहते हैं। क्लियर? अब कह रहा है कारक के आठ भेद हैं। कितने भेद हैं कारक के? आठ भेद हैं। There are eight types of case, यानी कारक not a case, there are eight types of कारक, कारक है, ठीक है। तो कौन कौन है वो मैं बताऊंगा, फिर मैं टोटल आपको पढ़ाना जरूर। तो देखिए, पहला कर्ता कारक है। क्या है?
<clears throat> कर्ता कारक। तो उससे पहले मैं एक छोटी सी चीज आपको बता देता हूं, एक फॉर्मूला है जिसे आप याद रखेंगे। वो फॉर्मूला क्या है, यहां देखिए आप, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए को अपादान से संबंध काके की अधिकरण में पर और संबोधन हे अजी अरे, ये तो है, ये फॉर्मूला है कारक का शॉर्ट फॉर्मूला। तो इसको आप याद कर लोगे तो पूरा डेफिनेशन याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको। क्लियर? अब देखिए, तो पहला आपका कर्ता है, कर्ता कारक है। हम पढ़ते हैं कर्ता कारक। कर्ता कहते किसको है? कर्ता यानी करने वाला, किसी भी काम को करने वाला। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ ही मैं पढ़ाऊंगा, शॉर्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। वाक्य में जो पद काम करने वाले के अर्थ में आता है, यानी किसी वाक्य के किसी सेंटेंस में जो काम करने वाला होता है उसे हम कर्ता कहते हैं। तो नॉर्मली आपको याद रखना है कि ऐसा कोई सेंटेंस हो जिसमें कोई काम करने वाला हो उसे हम कर्ता कहते हैं। That's called in English subject, जिसे हम क्या बोलते हैं? सब्जेक्ट कहते हैं। जैसे मोहन आम खाता है। अब देखिए यहां पर मोहन आम खाता है यानी मोहन ने आम खाया, तो कर्ता ने, क्लियर है? तो यहां पर मोहन क्या हो गया आपका? कर्ता कारक हो गया। मोहन आम खाता है यानी मोहन ने आम खाया। मेरा भाई स्कूल गया या मेरे मेरा भाई मेरे लिए उपहार लाया, यानी मेरे भाई ने, तो कर्ता ने, काम करने वाले को हम कर्ता करते कहते हैं। नॉर्मल याद रखना, और उसका चिन्ह है ने, तो नॉर्मल याद रखना। जैसे मोहन आम खाता है, आम कौन खाता है? मोहन, तो मोहन आपका हो गया कर्ता कारक हो गया। पहला फॉर्मूला आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। दूसरा देखते हैं, इसमें और भी हो सकता है। वह साइकिल चलाता है, वह कर्ता कारक हो गया। मोहन मतलब राधा बाजार जाती है, कौन काम कौन कर रहा है जाने का? राधा। दूसरा है आपका कर्म कारक। क्या है कर्म कारक? जिस पर क्रिया का फल पड़ता है, क्रिया मतलब काम हो जाता है, तो जिस पर काम करने का बोध होता है उसे हम कर्म कहते हैं। देखिए क्रिया किसे कहते हैं, जैसे मैं पढ़ाता हूं, आप खेलते हो, तो काम करने को हम हिंदी में क्रिया कहते हैं, वर्ब जिसे इंग्लिश में कहते हैं हम, ठीक है। तो जिस पर क्रिया का फल पड़ता हो उसे हम क्या बोलते हैं? कर्म कहते हैं, ठीक है। जैसे राम ने रावण को मारा। अब जैसे मैं आपको समझाने के लिए कहता हूं कि मैंने सेब को काटा, तो काटने का काम कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूं, मैंने, मैंने तो कर्ता मैं हो गया, और काटा जो, तो काटा का प्रभाव किस पर पड़ा? सेब पर। तो मैंने सेब को, किस को, तो कर, कर्म का चिन्ह क्या होता है? को लगा होगा अर्थ में, है ना, तो आपका कर्ता कर्म हो गया। जैसे यहां दिया राम ने, तो राम जो है मारने का काम कर रहा है, तो राम हो गया कर्ता कारक। अब मारा किसको? रावण को। रावण जो हो गया वो आपका कर्म कारक हो गया, क्योंकि मारने का प्रभाव रावण पर पड़ रहा है, तो वो रावण आपका कर्म कारक हो गया। कर्म मतलब काम, और काम का प्रभाव जिस पर पड़ता है वो कर्म कारक। दो कॉन्सेप्ट क्लियर। तीसरा लेते हैं करण कारक। करण, जिससे काम हो उसे करण कहते हैं, यानी जिससे मतलब कोई वस्तु, याद रखना, जिससे काम हो यानी जिस वस्तु के द्वारा काम हो उसे हम करण कारक कहते हैं। और करण का एक नॉर्मल स्टेटमेंट याद रखना, से सटा के अर्थ में आता है। करण वो वस्तु जो हमारे हाथ से सटा हो उसे हम करण कहेंगे। जैसे आप कलम से लिखते हैं, अब एक कॉन्सेप्ट बताओ, यहां से जो है, यहां भी देखो आप करण से का चिन्ह है, तो आप कह रहे हैं आप कलम से लिखते हो, तो कलम होता कहाँ है? आपके हाथ में होता है, तो से सटा हुआ है ना, बोध क्या हो रहा है? आप कलम से लिखते हैं यानी से सटा के बोध में हो रहा है, तो ये आपका कलम कौन सा हो गया? ये से जो हो गया आपका करण कारक हो गया। मैं चाकू से सेब काटता हूं, मैं किस चीज से? चाकू से सेब काटता हूं, तो जब जो चाकू होगा वो कहाँ है? मेरे हाथ से सटा हुआ है, तो से सटा का अर्थ हो जाएगा तो वो करण हो जाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। से सटा का अर्थ होगा तो करण हो जाएगा। कॉन्सेप्ट तीसरा भी करण क्लियर है आपका, यानी जिस वस्तु के द्वारा काम किया जाए उसको हम करण कहते हैं, और वो वस्तु सटा हो हमारे हाथ में। तीन क्लियर है। चलिए चौथे में आ जाते हैं, संप्रदान कहते हैं जिसे, जिसके लिए किया जाए उसे संप्रदान कहते हैं, यानी कोई काम किसी दूसरे के लिए किया जाए उसको हम संप्रदान कहते हैं। अब हर व्यक्ति के लिए कोई ना कोई काम करता है, ठीक है। जैसे मैं कह रहा पिता ने पुत्र के लिए सब कुछ किया, अब पिता ने जो भी कुछ किया किसके लिए? पुत्र के लिए किया। तो पिता जो कर रहा है वो किसके लिए कर रहा है? यहाँ पिता है, यहाँ पुत्र है, तो पिता जितना काम कर रहा है वो सारा काम किसके लिए? पुत्र के लिए। तो अब यहाँ देख लो, संप्रदान को या के लिए, क्या कह रहा है? संप्रदान को या के लिए के अर्थ में आता है। तो पिता ने जो भी कुछ किया वो अपने बेटे के लिए क्या पुत्र के लिए। जैसे शिक्षक बच्चों को उपहार दिया, तो उपहार आपके लिए था और मैंने आपको दिया। कॉन्सेप्ट ध्यान से समझना आप, ठीक है। तो ये आपका हो गया। जैसे कि मैंने आपके लिए मिठाई लाया, तो आपके लिए वो वस्तु आपके लिए थी। क्लियर कॉन्सेप्ट। तीन नंबर प्रॉब्लम होगा आप कमेंट में पूछोगे, मैं अगले वीडियो में कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा। ना पूछोगे प्रॉब्लम नहीं है मेरे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट नहीं करते, तो मेरे प्यारे बच्चों आप कमेंट जरूर करना, ठीक है। पांच नंबर करें अपादान, जिससे किसी वस्तु को अलग किया जाए, यानी अपादान क्या होता है? अपादान का अर्थ भी अब यहां आप देखो, अपादान से, अपादान के माने भी से होता है, परंतु अलग होने के बोध में जिससे किसी वस्तु को अलग किया जाए, हटाया जाए। जैसे आप देखो पेड़ से पत्ता गिरा, अब पत्ता जब पेड़ से गिरा तो अलग हो गया ना, पेड़ में कनेक्शन पत्ते का नहीं रहा, तो पेड़ से पत्ता गिरा। तो यहां पर से देख करके आप समझ जाओगे कि भाई पत्ता जब पेड़ से गिरा, it means the पत्ता जो है वो पेड़ से अलग हो गया।
तो यहाँ पर हमारा क्या है, अपादान कारक हो जाएगा। वह छत से कूदा, ये से जो है वो व्यक्ति छत पे था, लेकिन जब भी जंप मारा कूदा तो वो क्या हो गया, छत से स्थान परिवर्तन होकर के छत से वो हट गया। तो जब अलग होने के संबंध में से हो तो अपादान हो जाएगा और सटने के संबंध में से हो तो करण हो जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर है? चलिए छह नंबर देखते हैं, संबंध, जिससे किसी वस्तु का संबंध हो। अब क्या कह रहा है, संबंध का अर्थ ही कह रहा है कि जिससे किसी वस्तु का संबंध हो जाए या लगाव हो जाए उसको हम संबंध कहेंगे। कॉन्सेप्ट जैसे रहीम का मकान छोटा है। अब बताओ यहां पर मकान में और रहीम में कुछ तो संबंध है ना भाई। यहां क्या कर रहा है, संबंध का के की, तो रहीम का मकान, देखो बीच में का आया ना, तो रहीम का मकान जो है ये संबंध को बोध कर रहा है। यहां की जो है राम की मां बीमार है, तो राम में और मां में संबंध है, है ना। राम की मां बीमार है तो राम में और मां में संबंध है, तो जहां संबंध का बोध हो, जिक्र हो, उसे हम वा-, उस वाक्य में आप देखोगे का के की जरूर लगा रहेगा उस सेंटेंस में, तो उस सेंटेंस को हम क्या कहेंगे, वो सेंटेंस हमारा संबंध हो जाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर है यहां भी? ठीक है, चलिए तो छह आपका हो चुका। अब हम पढ़ेंगे अधिकरण। मैं बता रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है ये, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहीं से पूछता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए व्याकरण कोई दूसरा नहीं होता है, यही व्याकरण होता है। बस फर्क ये है कि हमारा माइंड किस चीज को पकड़ता है। अगर अभी आप सही से पढ़ लेते हो तो आगे आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी चीजों को आप समझ सकते हो, रिवाइज करोगे। अगला सात कर रहा है अधिकरण, इसका देखते हैं, जिससे क्रिया का आधार जाना जाए। अब देखिए क्रिया मतलब काम, तो जिससे काम के होने का आधार जाना जाए कि वो कहाँ हो रहा है, उसे हम क्या बोलते हैं, अधिकरण कहते हैं। बहुत छोटा सा फर्क है, बस अब ध्यान से समझो। क्या कह रहा है कि जिससे क्रिया का आधार पता चल जाए, यानी काम होने का आधार पता चल जाए, बेस पता चल जाए कि वो काम कहां से हो रहा है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? जैसे वह सड़क पर खड़ा है, खड़ा है ये तो क्रिया हो गया, खड़ा होना मतलब काम है, क्रिया है, तो उस क्रिया का आधार क्या पता चल रहा है, कहाँ खड़ा हुआ है, सड़क पे खड़ा हुआ है। तो देख लो अधिकरण में या पर या पे, अधिकरण में पर या पे, तो वो सड़क पर खड़ा है। आप मेरे कमरे में बैठे हैं, आप कहाँ बैठे हैं, मेरे कमरे में, तो देखो में लगा हुआ है, तो आप मेरे कमरे में आप बैठे हो, कहाँ बैठे हो, तो आप मेरे कमरे के अंदर बैठे हो, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अधिकरण में पर। वह लड़का घोड़े पर है, घोड़े पर सवार है। अब वो लड़का है, ये तो क्रिया हो गया, या फिर वो घोड़े से दौड़ रहा है, दौड़ना क्रिया हो गया, और दौड़ कैसे रहा है, वो घोड़े पर दौड़ रहा है, घोड़े पे सवार होकर के दौड़ रहा है। तो जिससे काम का है ना, काम का जो है वो आधार पता चल जाए, उसे हम क्या कहेंगे, अधिकरण कहेंगे। तो सात आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। अब केवल एक बचा हुआ है, आठ नंबर, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा इजी और बड़ा मजेदार है, ठीक है। तो इसको भी आप देख लो, फिर आगे हम पढ़ाते हैं, ठीक है। लास्ट क्या कह रहा है, संबोधन। संबोधन का अर्थ आप जानते हो, संबोध करना, जोड़ना या किसी को इंगित करना, बुलाना, पुकारना, इसको संबोधन कहते हैं। जिससे किसी को पुकारा जाए, संबोधन का अर्थ क्या हो जाता है, जिससे किसी को पुकारा जाए उसे हम संबोधन कहते हैं। संबोध करने का क्या अर्थ होता है कि हम किसी को पुकार रहे हैं, तो जिससे किसी को पुकारा जाए उसे हम संबोधन कहते हैं। जैसे अरे भाई, हम क्या कह रहे हैं, अरे भाई सुनो, तो ये हम क्या कर रहे हैं, उसको संबोधित कर रहे हैं कि तुमको कह रहे हैं भाई सुनो, है ना। हे राम, हम ईश्वर को कहते हैं कि हे राम, यानी क्या कर रहे हैं हम, संबोध कर रहे हैं, पुकार रहे हैं ईश्वर को कि हे राम मेरी सहायता कर। ए जी, ए जी, ए जी समझते हो ना, ए जी कहाँ बोला जाता है, ए जी बोलते हैं कि ए जी सुनते हैं, तो ए जी क्या, कोई स्त्री अपने पति को कहते हैं ना ए जी, तो ये क्या अर्थ है, संबोध, पुकार रही है वो। ओ जी, ओ जी सुनते हो, ये ए जी ओ जी ये क्या कर रहा है, पुकार रहा है, इससे क्या है, संबोध हो रहा है, ठीक है। उसके बाद कर रहा है आहो, आहो हिंदी का शब्द, आहो चाचा, ए चाचा, तो ये क्या हो रहा है आपको, हम हर वाक्य में, हर शब्द में, हर सेंटेंस में कहीं ना कहीं किसी को पुकार रहे हैं, कहीं ना कहीं किसी को संबोधन कर रहे हैं, इससे क्या बोलते हैं हम, संबोधन कहते हैं। जैसे यहाँ आप समझो, हे अजी अरे, अजी सुनते हैं, हे राम, अरे भाई, ओ चाचा, तो इससे हम क्या कर रहे हैं, हर व्यक्ति को कहीं ना कहीं संबोधित कर रहे हैं, और संबोध करने का मतलब बुलाने का, पुकारने का मतलब संबोधन हो जाता है। तो यहाँ पर आपका आठ का आठ कॉन्सेप्ट कारक क्लियर हो गया। अब भी आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो आपको ये डिफाइन करके मैंने बता दिया पूरा डिफिनेशन के साथ। अब आप स्क्रीनशॉट ले लो, आप पूरा स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। तो ये मैंने डिफाइन कर दिया, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, मैं आपको ये बता देता हूँ, M V V I most very very important. ये आपको कॉपी में हर हाल में नोट करना है और आपको याद यही करना है। जिस सेंटेंस में ने लगा हो, जैसे राम ने रावण को मारा, ने मतलब राम करता हो गया, राम ने रावण को मारा, को लगा है रावण कर्म हो गया, करण मतलब वो चाकू से पे, पेड़ काटता है, करण हो गया। मैं आपके लिए फल लाया, संप्रदान हो गया, पेड़ से पत्ता गिरा, अपादान हो गया, यह राम की माँ है का है, संबंध हो गया। अधिकरण यानी वह छत पर खड़ा है, अधिकरण हो गया। और ये जी सुनते हैं, ये आपका संबोधन हो गया। भाई एक सांस में मैंने आपको पूरा बता दिया, पूरा पढ़ा दिया।
समझ में आ गया तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दो कि सर कमेंट में कि सर मैं समझ गया। I hope कि आपको समझ में आ भी गया होगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा काम आप लोगों को देते हैं कि अगर अच्छा लगा वीडियो, मेरे पढ़ाने का अंदाज़ अच्छा लगा, समझ में आया, तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो ताकि सारे बच्चों को मिल जाए। और आपका एक काम है, आपको एक जगह शेयर करना है, बस हर व्यक्ति को एक एक बार शेयर ज़रूर करना है। तो चलिए कमेंट में बताइए, मिलते हैं हम अगले क्लास में इसी हंसी खुशी मस्ती के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।